Hello everyone, कैसे हो आप लोग, उमीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होगे and मैं आज आप लोगों के एक चीज ये बताने वाला हूँ कि देखिए, एक चीज सभी के माइन में होता है confidence, ठीक है? ये confidence नाम का chase अखिर इतना हम लोगों को क्यों प्रसान करता है? जब भी आप कहीं जाते हो, अगर आप कहीं इंटर्व्यू देने जाते हो, किसी company के इंटर्व्यू देने जाते हो तो वहाँ पर एक चीज होता है कि student के mind में एक चीज बन जाता है कि वो जो सामने वाला बैठा हुआ है, वो हमसे जादे जानता है यह एक सबसे बड़ी concern है, है ना? चलिए, मैं इसी topic पर आज बात करूँगा और मैं आपको कुछ steps, कुछ बाते बताऊंगा, जिसको आपको follow करना है number one, सबसे पहले, तो आप overthinking करना बिल्कुल छोड़ दें, ठीक है? क्योंकि आपको ही पता है, कि आप जो पड़े हो, जो जानते हो, वही बता पाऊगे, उसके सिभा कुछ नहीं बता पाऊगे, राइट? अगर आप satisfy हो, तो comment करें कब जरूर बताना, ठीक है? दूसरी बात, अगर आप नहीं जानते हो, तो है, वह आपको reject करेगा या फिर करेगा sorry, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत ये होता है, कि student जाते ही घवरा जाता है, जो जानता है, वह भी नहीं बता पाता है, कारण इसका ये होता है, उसको लगता है, कि उसको जो पुछा गया है, जो question पूछा गया है, वह भी question लगता है, कि जो पता नहीं मैं जानता हूँ या नहीं जानता हूँ, ठीक है, तो सबसे पहली बात यह होगा, कि आप बात में पस्ताबा करोगे, मैंने तो पहली बात उससे पूछा नहीं, और अगर पूछ लेता तो कास वो कह देते, कास वो कुछ जबाब दे देते, मुझे कुछ बता देते, है न, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, है न, आपने क्या किया सबसे पहले, कि वहाँ जाना, मतलब माइन में ये settle कर लिया, कि नहीं, मुझे वहाँ जाना ही नहीं है, ठीक है, ये सबसे बड़ी दिक्कत होती है, आज कल की, तो गाइस, मुझे उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही बसंद आया होगा, अगर अच्छा लगा हो, आप एक सबस्क्राइब, लाइक और अपने फ्रेंड के साथ सेर करें, एंड इस परकार की informative वीडियो आपको मिलता रहेगा, एंड एक सबसे बड़ी ब